गुजरात के सूरत शहर से एक सनसनीखेज मामला सामने आया है। यहां पुलिस वाले उस वक्त सन्न रह गए जब उन्होंने एंबुलेंस में रखे छह बक्से खोले और इन बक्सों में दो दो हजार रुपए के नकली नोट थे, वो भी 25 करोड़ 80 लाख रुपए। जी हां, आपको सुनकर विश्वास नहीं हो रहा होगा कि वो एंबुलेंस जो लोगों की सहायता करती है उसके अंदर नकली नोटों की खेप ले जाई जा रही थी। नोटों पर भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बजाय भारतीय रिवर्स बैंक ऑफ इंडिया और केवल सिनेमा शूटिंग के लिए लिखा गया था। गौरतलब रहे कि गुरुवार को प्रधानमंत्री narendra modi ने सूरत शहर के लिंबायत इलाके में रोड शो कर जनसभा को संबोधित किया और इसी बीच शाम को कामरेज थाना पुलिस को सूचना मिली कि अहमदाबाद से मुंबई की ओर जाने वाली एक एंबुलेंस में नकली नोटों का जखीरा है, जिसके बाद यह कार्यवाही की गई। कामरेज थाना पुलिस ने सूचना मिलते ही हाईवे पर एंबुलेंस को पकड़ने के लिए जाल बिछा दिया। पुलिस की टीम ने हाईवे पर स्थित शिव शक्ति होटल के पास नाकाबंदी कर एंबुलेंस को रोका। एंबुलेंस के अंदर छह बक्से मिले और इस दौरान नोटों के बंडल थे, नकली करेंसी 25 करोड़ 80 लाख रुपए की। एंबुलेंस पर दिकरी एजुकेशन ट्रस्ट मोटा वडाला सूरत लिखा हुआ और साथ ही साथ गो माता राष्ट्र माता भी लिखा हुआ। गुजरात के सूरत शहर से यह सनसनीखेज मामला सामने आया है, जिसके बाद वहां हड़कंप मच गया। 25 करोड़ 80 लाख रुपए अपने आप में एक बहुत बड़ी राशि है, जिसके बाद वहां पर हड़कंप मचा हुआ है और पैसों की गिनती के साथ साथ कार्यवाही आगे की जारी है। तो क्या है वीडियो पर आपकी राय, कमेंट करके बताइए और तमाम खबरें सबसे पहले देखते रहने के लिए बने रहिए इन खबर के साथ।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।